पंच्तंत्र की कहानी जादूवी पतिला सालों पहले पीतल नगर में किशन नाम का एक किसान रहता था वह गाओं के एक जमीनदार के खेट पर काम करके किसी तरह अपना घर चला रहा था पहले किशन के भी खेट थे, लेकिन उसके पिता के बीमार होने के कारण उसे अपने सारे खेट बेचने पड़े मजदूरी में मिलने वाले पैसों से पिता का इलाज कराना और घर का खर्च चलाना मुश्किल हो रहा था वो हर दिन सोचता की कैसे घर की स्थिती को बहतर किया जाए आज भी इसी सोच के साथ किशन सुबर सुबर जमीनदार के खेट पर काम करने के लिए निकला खुदाई करते समय उसकी कुदाल किसी धातू से टकराए और तेज आवाज हुई किशन के मन में हुआ की आखिर ऐसा क्या है यहाँ उसने तुरंट उस हिस्से को खोदा तो बहां से एक बढ़ा सा पतीला निकला पतीला देखकर किशन दुखी हो गया किशन के मन में हुआ की ये जवरात होते तो मेरे घर की हालत थोड़ी सुधर जाती फिर किशन ने सोचा कि चलो, अब खाना ही खा लेता हूँ किशन ने खाना खाने के लिए अपने हाथ की कुदाल उस पतीले में फेक दी और हाथ मूंद भोकर खाना खाने लगा खाना खत्म करने के बाद किशन अपनी कुदाल उठाने के लिए उस पतीले के पास पहुँचा वहां पहुँचते ही किशन हैरान हो गया उस पतीले के अंदर एक नहीं, बल्कि बहुत सारे कुदाल थे उसे कुछ समझ नहीं आया तब ही उसने अपने पास रखी एक टोक्री को भी उस पतीले में फेक दिया वो एक टोक्री भी पतीले के अंदर जाते ही बहुत सारी हो गई ये सब देखकर किशन खुश हो गया और उस जादूई पतीले को अपने साथ खर लेकर चला आया वो हर दिन उस बरतन में अपने कुछ ओजार डालता और जब वो ज्यादा हो जाते तब उन्हें बाजार जाकर बेच आता ऐसा करते करते किशन के घर की हालत सुधरने लगी उसने इस तरह से बहुत पैसा कमाया और अपने पिता का इलाज भी करवा लिया एक दिन किशन ने कुछ गहने खरीदे और उन्हें भी पतिले में डाल दिया वो गहने भी बहुत सारे बन गए इस तरह धीरे-धीरे किशन अमीर होने लगा और उसने जमीनदार के यहां मजदूरी करना भी छोड़ दिया किशन को अमीर होते देख जमीनदार मुहन को किशन पर शक हुआ वो सीधे किशन के घर पहुचा वहाँ जाकर उसे जादूई पतिले के बारे में पता चला उसने किशन से पूछा तुमने यह पतिला कब और किसके घर से चुराया डरी हुई आवाद में किशन बोला साहब, ये पतिला मुझे खेट में खुदाई के समय मिला था मैंने किसी के घर चोरी नहीं की है केट में खुदाई की बात सुनते ही जमीनदार ने कहा यह पतिला जब मेरे खेट से मिला तो यह मेरा हुआ किशन ने जादूई पतिला ना लेकर जाने की बहुत मिननते की, लेकिन जमीनदार मुहन ने उसकी एक नहीं सुनी वो जबरदस्ती अपने साथ वो जादूई पतिला लेकर चला गया जमीनदार ने भी किशन की ही तरह उसमें सामान डाल कर उन्हें बढ़ाना शुरू किया एक दिन जमीनदार ने अपने घर में मौझूद सारे गहने एक एक करके उस पतिले में डाल दिये और रातों रात बहुत अमीर हो गया एकदम से जमीनदार के अमीर होने की खबर पीतल नगर के राजा तक पहुँच गई पता लगाने पर राजा को भी जादूई पतिले की जानकारी मिली फिर क्या था, राजा ने तुरंट अपने लोगों को भीच कर जमीनदार के यहां से बो पतिला राजमहल मनवा लिया राजमहल में उस जादूई पतिले के पहुचते ही राजा ने अपने आसपास मौजूद सामान को उसमें डालना शुरू दिया सामान को बढ़ता देखकर राजा दन रहे गया होते होते आखिर में राजा खुद उस पतिले के अंदर चला गया देखते ही देखते उस पतिले से बहुत सारे राजा निकलाए पतीले से निकला हर राजा बोलता, मैं पीतर नगर का असली राजा हूँ, तुम्हें तो इस जादूई पतीले ने बनाया है ऐसा होते होते सारे राजा आपस में लड़ने लगे और लड़कर मर गए लड़ाई के दोरान बोड जादूई पतीला भी जूट गया जादूई पतीले के कारण राजमहल में हुई इस भयानक लड़ाई के बारे में नगर में सब को पता चल गया इस बात की जानकारी मिलते ही मजदूर किशन और जमीनदार मोहन ने सोचा अच्छा हुआ कि हमने उस जादूई पतीले का इस्तिमाल सही से किया उस राजा ने अपनी मूर्खता के कारण अपनी जान ही खो दी कहानी से सीख जादूई पतीले की कहानी से दो सीख मिलती है पहली की मूर्खता का अंत बुरा ही होता है दूसरी यह की हर सामान का इस्तिमाल संभल कर करना चाहिए अती हानिकारक हो सकती है